हेलो दोस्तो, मैं बिरंद कुमार, आप सभी का हमारे योट्यूब चैनल सू एंड अमल में हर्दे सौलित करता हूँ आज मैं आप लोग सामने दो जूतों का कॉम्पेरिजन लेकर आया हूँ एक है एडिडास का टकूमी सेन और दूसरा है नाइकी का पेगसेस ऐसे मैं बोलू तो ये दोनो जूतों का कॉम्पेरिजन फेर नहीं है पर मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे ये कॉमेंट करके बोला था कि इन दो जूतों का कॉम्पेरिजन वीडियो लाने के लिए तो इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बहुत कुछ सिखने के लिए मिलेगा कि आखिर दो जूतों का कॉम्पेरिजन हमें किस अधार पर देखना चाहिए करना चाहिए ऐसा नहीं है कि कोई भी दो जूता लेकर के आएंगे और कॉम्पेरिजन करेंगे आपको सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि जो सू कॉम्पेरिजन होता है वो किस अधार पे होता है ये जो मेरे हाथ में है अभी नाइकी का पेगसेस 36 मोडल है ये और अभी प्रजेंट में चल रहा है 39-40 मोडल 39-40 मोडल जो है उसमें और ये 36 मोडल में सिर्फ कॉस्मेटिक चेंज़स किया गिया है कॉस्मेटिक चेंज़स करने का मतलब है कि अपर का कुछ कपड़ों को चेंज़स किया गिया है इसका जो इसमें full length airport लगा हुआ है तो 40 model में 2 pod लगे हुए एक आगे एक पीछे बाकी जो इसका main जूते का जो जान होता है वो होता है सा midsole midsole इसका जो react form है वही इस्तमाल किया गया है Nike का ये जो जूता है Pegasus ये है daily trainer shoe और Adidas का ये जो takumis in 9 है ये है आपका fast running racing shoe तो ये एक है daily trainer shoe और एक है racing shoe तो दोनों जूते अलग purpose के लिए है तो सबसे पहले आपको comparison जब हम लोग करते हैं तो ये चीज़ समझना होगा कि हम लोग जब compare करेंगे तो दो जूता same category का होना चाहिए दोनों अगर daily trainer होता या दोनों racing shoe रहता तो comparison सही रहता पर आप लोगों मैं यही बोल रहा हूँ कि वीडियो को देखिए बढ़िया से पूरा समझे कि अगर हम लोग comparison करने के लिए आये हैं तो क्या देखना है हम लोगों comparison में अब देखिए ये जो pagasus है बना चुका हूँ फिर भी आप लोगों को जानकारी देता हूँ एक ऐसा जूता है जो कि आपका week का सातों दिन में आपका running में help करें सातों दिन में हम अलग-अलग running करते हैं कभी road पे दोड़े हैं कभी ground पे दोड़े कभी hill पे दोड़ें तो ये जूता है चार साल इस्तेमाल कीजिए कोई भी जूता हाड हुई आएगा पर देखिए इसका जो आउट सोल है रवर जो है ये अभी तक intact है हलका इधर में आगे में घिसा है पर साइड में देखिए इसमें अभी भी जान है इसके अलावा देखिए इसका इनर जो इनर सोल जो होता है उसका जो ब्रैंडिंग है वो अभी तक मिटा नहीं है ये इतना reliable सू है और इस जूता को अभी मैं skipping drill exercise के टाइम पर स्तमाल करता हूँ तो अगर आप एक जूता लेना चाह रहे हैं जो कि आपका हर काम करे तो ये जूता आप आराम से ले सकते हैं अभी के टाइम पर 39, 40 model है ले सकते हैं आपको price पड़ेगा 11,000 तक अब वहीं ये एडिडास का टकूमी से 9 है 8 और 9 ये दोनों सू को अडिडास ने racing purpose के लिए बनाया था 5 किलमेटर और 10 किलमेटर के लिए पर मैं अभी present में अपना 10 किलमेटर का 5 किलमेटर का और यहां तक हाफ मेर्थन का जो मेरा personal best time है वो मैं इसी जूता पे निकाला हूँ तो ये आपका हाफ मेर्थन तक में भी help करेगा पर ये daily trainer सू नहीं है ये जूते का खास्यत क्या है इसमें देखिए energy road लगा हुआ है ये काम करता है आपको ये spring जीसा काम करता है आपको speed दोड़ने में help करता है तो ये एडिडास ने इसे speed के लिए ही तयार किया है आपको ये जूता का दाम पड़ेगा आपको 17,000 रुपे 17,000 रुपे पड़ेगा ये जूता आपका daily training purpose के लिए नहीं है आप daily इसको पहन के इस्तमाल नहीं कर सकते है इसे आप racing purpose के लिए इस्तमाल कर सकते हैं अब बात करते हैं कि ये दोनों जूता में हमें कौन सा जूता लेना चाहिए देखिए दोनों जूते अलग purpose के लिए हैं पहले तो आप ये बात clear cut समझ लेजिए अगर आपको daily training के लिए सूच चाहिए तो आपको Nike का Pegasus लेना चाहिए और वही पर आपको कोई racing purpose के लिए सूच चाहिए तो ये लेना चाहिए अब बात करते हैं कि किन को ये जूता लेना चाहिए अगर कोई beginner है एक जूता उनको खरिदना है उसी में सारा काम करना है तो ये सू अच्छा रहेगा ये जूता आपको ऐसा नहीं है कि race नहीं कर सकते हैं race भी कर सकते हैं हर काम कर सकते हैं इसको पहन करके मैं marathon अपना दोड़ा भी हूँ पर अगर कोई सोच रहे है कि नहीं मुझे अपना time को 5 second, 10 second, 20 second एकदम margin basis में कम करना है तब ये जूता आपको help करेगा बाकी आप 7 दिन practice करने के लिए ये जूता ले सकते हैं और racing के लिए ये सू ले सकते हैं अगर आपका budget अच्छा है तो मैं बोलूँगा कि आपके पास में कम से कम 2-3 सू होने चाहिए जो कि आपको daily basis में practice करने के लिए जूता होना चाहिए और एक जूता आपका especially race के लिए होना चाहिए क्योंकि आप एक जूता पहन करके हमेशा practice करोगे वो जूता खराब हो जाएगा तो अगर आप effort कर सकते हैं तो मैं बोलूँगा आपको एक daily trainer सू लेना चाहिए daily trainer सू के लिए मैं ये जूता recommend करूँगा और वही racing के लिए खासकर 10 km तक का ये जूता मैं recommend करूँगा तो आसा करता हूँ कि आपको ये बात समझ में आ गया होगा वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया तो इसे like कीजेगा, share कीजेगा मुझे support करने के में चैनल को subscribe कीजेगा और घंटी को बजा लिए कि जैसे मैं कोई वीडियो डालूँ आपको तुरंद मिल जाए और किस topic में आपको वीडियो चाहिए इस बारे में भी comment करके बोलिएगा मैं जल्द से जल्द उस topic में वीडियो लाने का प्रयास करूँगा वीडियो देखने के लिए आपका दल से धन्यवाद